एक जंगल में मिट्ठू नाम का तोता रहता था। उसकी बहुत बुरी आदत थी कि वह हमेशा झूठ बोला करता था। वह जंगल के दूसरे पक्षियों और जानवरों के सामने झूठ बोलकर अपनी बड़ाई करता और साथ ही साथ दूसरे पशु पक्षियों की बहुत बुराई करता था। एक दिन पेड़ पर बैठी टूनी चिड़िया के पास वह मिट्ठू तोता गया तो वह चिड़िया के पास जाकर बोला,
अरे टोनी चिड़िया, यहीं पेड़ पे ही बैठी रहना। मैं तो एक दिन गांव के जमींदार के पास गया था। वहाँ उस जमींदार ने मेरी बहुत खातिरदारी की, बहुत सारी अच्छी अच्छी मिठाई और पकवान मुझे खिलाए।
फिर एक दिन ऐसे ही वह उड़ता उड़ता जंगल में जानवरों के पास पहुंचा और बोला,
अरे जानवरों, यहीं घूमते रहना, मैं तो चील से भी ऊंचा उड़ सकता हूँ। पता है, मैंने ऐसे ही उड़ उड़ कर बहुत से देशों की यात्रा कर ली अब तक। हा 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 हा।
उसकी इन सभी हरकतों के कारण सारे जंगल को उसके झूठ का पता लग गया कि वह बहुत झूठ बोलता है। एक दिन जंगल में एक बहुत ही सुंदर कबूतर आया। सभी पक्षी उसे देखने के लिए आए। मिट्ठू तोता भी उससे मिलने के लिए आया। तोते को देखकर कबूतर बोला,
अरे तुम मिट्ठू हो ना?
हाँ हाँ, मैं मिट्ठू तोता ही हूँ। देखो देखो, मैं कितना प्रसिद्ध हूँ। बाहर के लोग भी मुझे जानते हैं। मैं बहुत अमीर हूँ, इसी वजह से प्रसिद्ध हूँ। मैं इसी वजह से अच्छा अच्छा खाना भी खाता हूँ और मेरे पास तो बहुत से हीरे जवाहरात हैं।
यह सुनकर वह कबूतर बोला,
मैं शाही नौकर हूँ। मैं तो तुम्हें राजा के दरबार में अच्छी दावत के लिए आमंत्रित करने आया था, लेकिन तुम तो पहले से ही अच्छे से रह रहे हो और अच्छा खाना खाते हो, तो मैं चलता हूँ।
तोते ने जब कबूतर को यह सब कहते सुना तो कहने लगा,
अरे अरे अरे, मैं तो झूठ मूठ की अपनी बड़ाई कर रहा था। मैं कोई सेठ नहीं हूँ, मेरे पास कुछ भी अच्छा खाना पीना नहीं है, मुझे अपने साथ ले चलो।
इसके बाद कबूतर ने तोते की एक ना सुनी और चला गया। यह देखकर जंगल के सभी पशु पक्षी ने मिट्ठू तोते की बहुत मजाक उड़ाई। तो इस कहानी से हमें शिक्षा मिलती है कि हमें कभी भी किसी भी बात के लिए झूठ नहीं बोलना चाहिए, क्योंकि झूठ का परिणाम बुरा ही होता है।